गिर गया करीना का स्टार्डम फीका पड़ गया करीना का चार्म जी हाँ आप एकदम सही सुन रहे हैं भले ही मेटनिटी ब्रेक से करीना का पूर के करियर पर कोई फर्क नहीं पड़ा हो लेकिन उनका स्टार्डम अब वैसा नहीं रहा जैसे पहले हुआ करता था ये हम यूही नहीं कह रहे, वज़े है ही कुछ ऐसी दरसल बॉलवट के गलियारों में खबर काफी सुर्खियां बटो रही है और वो है कि करीना को एक फिल्म आफर हुई है जिसके लिए उन्हें 6 करोड का आफर आया है आपको याद हो तो बता दें कि करीना ने फिल्म हिरोईन के लिए 12 करोड चार्ज किये थे अब ये अमाउंट पहले के मुकाबले आधा हो गया है तैमूर की मा बनने के बाद करीना अब घंटो जिम में पसीना बहा रही है ताकि वो अपने आपको पहले की तरफ फिट कर सके वैसे करीना सोनम के साथ वीरे दी वेडिंग में काम कर रही है लेकिन इस नई फिल्म के लिए इतना कम अमाउंट मिलना वाकई करीना की शान के खिलाफ है खेर इस फिल्म के नाम का खुलासा तो नहीं हुआ है बताया तो ये भी जा रहा था कि करीना करन जोहर की नेक्स्ट फिल्म में काम करने वाली है लेकिन ये सिर्फ अफवा ही निकली अब हम तो ये ही कहेंगे कि करीना अब तो आलिया, श्रद्धा और परी का जमाना है ऐसे में आपकी डिमांड तो कम होगी ही न्यूस एक्स्प्रेस की रिपोर्ट